आपने एक भविष्यवाणी की थी, उसके लिए मैं आपको बधाई देना चाहता हूं, और वो है बाला साहब ठाकरे का स्मारक।
जी।
देखिए, आपने ये कहा था कि स्मारक तो वही बनेगा, हालांकि वहाँ स्मारक नहीं बना, वहाँ स्मृति उद्यान बना, लेकिन वहाँ चीज़ कुछ तो कुछ बनी।
हाँ। <laughs> हाँ, बल्कि हाँ
मैं आपको ये कह रहा था कि कोर्ट ने ये कहा है कि यहाँ पर हम कुछ नहीं करने देंगे, लेकिन एक आईएएस अधिकारी जो बहुत साफ सुथरे इमेज के हैं, सीताराम कुंटे, उन्होंने सामने आकर ये कहा, और तब किसी नेता ने वो मांग नहीं की थी, जो सारी पहली मांगे हो चुकी थी उसको ही आगे उन्होंने लेकर जाकर ये कहा कि यहाँ पर स्मृति उद्यान होगा और जहाँ पर लोग आकर अपना माथा टेक सकते, इस तरह की व्यवस्था होगी, और वो पूरी तरह से निर्माण विरहित चीज़ होगी, मतलब वहाँ किसी तरह का स्थायी रूप से निर्माण नहीं होगा।
सही, मैं समझ गया।
बहुत बड़ी बात हुई है और इसके लिए मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ। बताइए आपकी ये जो स्मारक होगा या ये स्मृति उद्यान तो होगा, लेकिन क्या बाला साहब ठाकरे का जो स्मारक बनेगा, हमारे पास कांग्रेस के नेता अजीत सावंत आए थे, हालांकि वो बगावत कर चुके हैं कांग्रेस से, बागी है वो, लेकिन उन्होंने ये कहा कि बाला साहब ठाकरे का स्मारक होना चाहिए।
जी,
क्या वो स्मारक होगा और वो उतना ही विशाल, उतना ही जिसे हम कहते हैं कि एक प्राउड होने वाला, मराठी मानुस को आगे लेकर जाने वाला स्मारक होगा, भव्य होगा, किस तरह की बात होगी?
भव्य, डेफिनेटली। देखिए, जब आपने ये सवाल किया था तो वो जगह से ऑलमोस्ट सब कुछ उठने को तैयार था।
जी।
मुझे याद है पृथ्वीराज चौहान ने और बाकी कुछ नेताओं ने भी कि यहाँ स्मारक नहीं बन सकता। मुझे इस बात का इल्म नहीं था, मगर आपने मुझे बताया, इसके लिए मैं प्रभु को शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने ये बात मेरे मुंह से कहलवाई, वो सत्य हुई। मगर राजेश जी, एक बात तय है कि बाला साहब ठाकरे एक व्यक्ति नहीं, एक इंस्टीट्यूशन थे।
जी।
हिंदू महाराष्ट्र उस दिन अनाथ नहीं हुआ, उस दिन हिंदू अनाथ हुआ था। एक बात तय है कि उनका स्मारक वहीं बनेगा या वहां से वॉकिंग डिस्टेंस पे कम से कम सौ कदमों के बीच बीच में उनका स्मारक बनेगा और उनका स्मारक
मतलब उसी उसी क्षेत्र में, उसी क्षेत्र में आजू बाजू
उसी क्षेत्र में उनका स्मारक बनेगा, उसी क्षेत्र में उनका स्मारक बनेगा और उसी क्षेत्र में ही उन, उन्होंने अपना कैरियर शुरू किया था और वहां पे ही उनको अंतिम श्रद्धांजलि, अंतिम अर्धांजलि दी गई।
जी।
मैं बहुत ही उनके नाम पर भावुक हो जाता हूं और मुझे इस बात का गर्व है कि मैं उनसे मिला और उनसे मेरा परिचय रहा।
जी, तो इसका मतलब यह है कि उनके जो भी अनुयायी अनुयायी जो है, उनके जो समर्थक है, शिवसैनिक है, उनको हताश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। उनक, उनको माथा टेकने के लिए एक जगह तो हो ही गई स्मृति उद्यान के रूप में, और आपने अभी ये कहा है कि स्मारक भी वहाँ पर होगा और शायद वो जितने बाला साहब भव्य थे उतना ही वो स्मारक भव्य हो, ऐसे हम उम्मीद करते हैं।
शंभर टक्के बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ,
आ,
बिल्कुल, सोच से ज़्यादा भव्य होगा, अपनी अपनी सोच से ज़्यादा भव्य होगा, क्योंकि वो हिंदू हृदय सम्राट थे।
सोच से ज़्यादा भव्य होगा।
भारतीय इतिहास में बाला साहब ठाकरे ने जो काम किया है वो या तो पटेल ने किया था या फिर बाला साहब ठाकरे ने।
जी जी।